आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप हमारे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बीकन चर्चा। जैसा कि उत्तर प्रदेश सहित 5 राज्यों में जो विधानसभा चुनाव हुए थे उसके परिणाम आ चुके हैं और जैसा कि पूर्ववर्ती सरकारों में रहा है, भारतीय जनता पार्टी ने 4 राज्यों में सरकार बनाई हुई थी और वही परंपरा को दोबारा उन्होंने पुनरावृत्ति की है और दोबारा उन्हीं राज्यों में सरकार फिर बनाने जा रहे हैं। तो कहीं ना कहीं जिस तरह हम देख रहे हैं कि चुनाव परिणाम आए हैं और विपक्ष की हालत है वो पिछली बार से भी पतली हो गई है, यानी पिछली बार से भी खराब हो गई है। और हालत ये है कि कांग्रेस के 97% यानी 97% प्रत्याशियों की जमानत जब्त हो गई है और ये आंकड़ा कहीं अन्य पार्टियों के लिए भी है। अगर हम बसपा की बात करें तो बहुजन समाज पार्टी जो पिछले चुनाव में 17 सीटें लेके आई थी, इस बार उसके लगभग लगभग 85% जो प्रत्याशी थे उनकी जमानत जब्त हो गई है। तो वही आम आदमी पार्टी की हालत भी बहुत अलग नहीं है, वो भी उनको भी कोई सीट नहीं मिली है। हालांकि दावे बहुत किए थे और दिल्ली के केजरीवाल मॉडल, दिल्ली के फॉर्मूले पर उत्तर प्रदेश में सरकार बनाने आए थे और कह रहे थे हम यहाँ सरकार बनाने जा रहे हैं, पर यहाँ पर बिल्कुल उल्टा हुआ। और जैसे कि एग्जिट पोल ने दिखाया था, एग्जिट पोल के मुताबिक जो सरकार बनाने के दावे पेश किए गए थे कि सरकार भारतीय जनता पार्टी बनाने जा रही है, भारतीय जनता पार्टी यहाँ पर 273 सीट लेकर सरकार बनाने जा रही है। तो जो एग्जिट पोल था वो एग्जिट पोल में तब्दील हो गया। पर कहीं ना कहीं अब जो यहाँ पर एक समीकरण बनता नजर आ रहा है कि जो समाजवादी पार्टी पिछली बार 47 सीटों के साथ आए थे विधानसभा चुनाव में, उस बार 125 सीटों के साथ विपक्ष की भूमिका निभाती नजर आएगी। और नेता प्रतिपक्ष बना दिया गया है। कल अखिलेश यादव ने जो उनके चाचा है शिवपाल सिंह यादव, जो प्रसपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष है, उनको एक बड़ी जिम्मेदारी देते हुए नेता प्रतिपक्ष बनाया है। तो एक बड़ी जिम्मेदारी दी है क्योंकि उनको लगता है कि आप विपक्ष में आए हैं तो विपक्ष की भूमिका को बेहतर करना होगा। और इसी रूप से ही लोकतंत्र की खूबसूरती है कि अगर जब तक लोकतंत्र में सत्ता के खिलाफ विपक्ष मजबूत नहीं होगा तब तक लोकतंत्र को सरकार चलाने का अलग ही एक कैडर जो होता है वो हो नहीं पाता है। और अगर सरकार को बेहतर तरीके चलाना है और तो और साथ ही साथ विपक्ष का भी एक भूमिका बहुत महत्वपूर्ण होती है। सरकार और विपक्ष दोनों की अलग अलग भूमिका है और दोनों ही बहुत महत्वपूर्ण है। तो खैर समाजवादी पार्टी को इस बार भूमिका बहुत बड़ी मिली है। तो कहीं अन्य पार्टियां भी है जो लगातार संघर्ष कर रही थी, पर संघर्ष में उनको वो मुकाम हासिल नहीं हुआ है जिसकी वो उम्मीद करती थी। चाहे बसपा की बात करें, कांग्रेस की बात करें, 8 प्रतिज्ञाओं के साथ आई थी, महिला कार्ड खेला था, 40% महिलाओं को सीट दी थी उन्होंने, प्रत्याशी बनाया था। उत्तर प्रदेश में हम आपको बता दें कि 560 महिलाओं को प्रत्याशी बनाया गया था अलग अलग पार्टियों की तरफ से, इसमें 160 महिलाएं केवल कांग्रेस की तरफ से थी। तो बड़ा ऐलान उन्होंने किया था। और साथ ही साथ छत्तीसगढ़ और राजस्थान में पेंशन स्कीम उन्होंने शुरू भी कर दी थी और बताया था कि हम पेंशन स्कीम शुरू करने जा रहे हैं और शुरू कर दी गई है, और अगर उत्तर प्रदेश में हमको जनता मौका देगी तो पेंशन स्कीम भी चालू करेंगे। तो कहीं आम आदमी पार्टी ने भी कहा था कि जो केजरीवाल मॉडल उसको अपनाने जाएंगे और मुफ्त की राजनीति के चलते उन्होंने कहा था कि बिजली मुफ्त रहेगी, पर यहाँ पर बिजली मुफ्त, पेंशन स्कीम और तमाम प्रतिज्ञाएं और महिला कार्ड, तमाम कार्डों को अलग करते हुए जनता ने सारे कयासों को दरकिनार कर दिया और फिर से भारतीय जनता पार्टी को मौका दिया, यानी योगी को मौका दिया है। तो आज की चर्चा का विषय हमारा यह है कि जो हार के समीकरण क्या है और विपक्ष की क्या भूमिका रहेगी, जो पार्टियां यहाँ मजबूत चुनाव लड़ी हैं उनका भविष्य में क्या रणनीति रहेगी उत्तर प्रदेश में, क्योंकि बड़ा प्रदेश है और बड़े प्रदेश में अपने आप को स्थिर रखने के लिए संगठन मजबूत चाहिए और साथ ही साथ जो बड़बोलापन है उसको भी लगाम लगानी पड़ेगी और बेहतर रणनीति बनानी पड़ेगी अगर भविष्य में भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ आपको चुनाव लड़ना है, उत्तर प्रदेश में चुनाव लड़ना है। तो चर्चा का विषय हमारा यही है और इस चर्चा विषय में जुड़ने के लिए हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी से केसी जैन साहब हैं, इसके अलावा जनता संघर्ष मोर्चा से सुभाष चंद्र यादव जी हैं जो कि राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, इसके अलावा आम आदमी पार्टी से अनुराग मिश्रा जी रहेंगे और प्रसपा से सत्यजीत सिंह अतवारा जी रहेंगे। आप सभी का हमारे कार्यक्रम में स्वागत है। तो सत्ता में आए हैं बीजेपी, तो सबसे पहले हमारा सवाल बीजेपी से ही रहेगा। किशन साहब बधाई हो आपको, पहले बधाई दिया है और आज फिर बधाई देता हूं आपको।
धन्यवाद धन्यवाद, आप सभी लोगों को भी बधाई।
पर कहीं ना कहीं एक प्रश्न हमारा जरूर है आपसे कि 325 से 273 पे आ गए, क्या कमी रही?
जी जी,
सरकार तो बनाने जा रहा है पर कहीं ना कहीं कुछ कमियां तो जरूर रही हैं जहां पर आपको नुकसान हुआ है, इस नुकसान को आप दरकिनार नहीं कर सकते।
देखिए बिल्कुल, <clears throat> और इस पे हम लोग मंथन भी कर रहे हैं कि कमियां क्या रह गई। जब भारतीय जनता पार्टी 2022 के इलेक्शन के लिए तैयारी कर रही थी तो हमारा लक्ष्य इस बार 350 पार था।
जी जी
माननीय अमित शाह जी ने, माननीय मोदी जी ने, योगी जी ने अपने भाषणों में इस चीज को कहा कि हमारा इस बार का लक्ष्य 350 पार है।
जी
लेकिन देखिए, जिस प्रकार से उत्तर प्रदेश में एक लंबे समय से, पिछले करीब 50 सालों से जिस प्रकार से कोई भी पार्टी रिपीट नहीं की, और साथ ही साथ एक ये भी था कि जो भी मुख्यमंत्री नोएडा जाता है वो 6 महीने के बाद मुख्यमंत्री नहीं रह जाता है।
जी भ्रांति मिथक था एक, हाँ।
तो माननीय योगी जी कई बार नोएडा गए तो इस मिथक को भी तोड़ा कि जो नोएडा जाता है वो दोबारा मुख्यमंत्री नहीं बनता है। इस मिथक को भी माननीय योगी आदित्यनाथ जी ने तोड़ा और साथ ही साथ इस मिथक को भी तोड़ा कि उत्तर प्रदेश में कोई भी पार्टी रिपीट नहीं करती।
जी।
और जितने भी विपक्ष के दल थे, खास करके इसलिए भी कयास लगा रहे थे कि चूंकि भारतीय जनता पार्टी वर्तमान में सरकार में है और एंटी इनकम्बेंसी और साथ ही साथ लंबे समय से जनता ने एक जो जनादेश दिया कि दोबारा उसको सत्ता में नहीं बैठाया जो पार्टी सत्ता में हुई, लेकिन माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने वो कर दिखाया जो लंबे समय से कोई पार्टी नहीं कर पाई।
जी।
हमारी सरकार गुजरात में रही, हम लगातार कई बार रिपीट किए वहां पर, अन्य कई प्रदेशों में हम लोग कई बार रिपीट किए, मध्य प्रदेश में हम लोग लगातार कई बार रिपीट किए, और उत्तर प्रदेश में जब हमको काम करने का अवसर मिला तो जनता के बीच में हमने एक ऐसी छवि बनाई, इस तरीके से काम किया, पारदर्शी तरीके से हमने काम किया।
जी जी जी
भारतीय जनता पार्टी ने बिना किसी भेदभाव के लोगों को अगर लाभ दिया तो बिना किसी भेदभाव के दिया, अगर अपराधियों पे कार्रवाइयां हुई तो बिना किसी भेदभाव के हुई।
जी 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 जी
इन सारी चीजों को जनता ने सराहा और हमें एक बड़ा मैंडेट दिया है। जहां पे आप देखिए 2012 से लेके 2017 तक समाजवादी पार्टी की सरकार रही और 2017 के इलेक्शन में जब वो गए तो 50 का आंकड़ा भी नहीं पार कर पाए, जबकि उनकी भी पूर्ण रूप से पूर्ण बहुमत की सरकार थी, फुल मैंडेट उनको भी जनता ने दिया था।
जी जी
लेकिन जब तक जनता के बीच में पारदर्शी तरीके से, साफ सुथरे ढंग से, बिना भेदभाव के जब कोई भी सरकार अगर काम करेगी तो जनता बिल्कुल उसको सराहेगी, सिरमाते बैठाएगी।
पर हमारा सवाल तो वही जैन साहब, मेरा सवाल तो वही स्थिर है और मेरा सवाल मैं दोबारा आपको पूछना चाहूंगा कि जो 325 से 273 आया मैंडेट आपको आया, बधाई, उसके बधाई के पात्र हैं और निश्चित रूप से आपने बरसों पुराना मिथक यहाँ पर तोड़ा है, बरसों पुराना रिकॉर्ड बनाया है।
लेकिन जब
पर मेरा सवाल ये है कि जो सीटें कम हुई हैं, क्या कारण रहा है कि वहां पर बात पहुंच नहीं पाई या वहां पर आपकी जो आप योजना
जी नहीं, देखिए ऐसा है कि ऐसा नहीं है कि विपक्ष पूर्ण रूप से बिल्कुल शून्य हो जाएगा, खत्म हो जाएगा।
जी
दूसरी बात यह है कि हर एक पार्टी के लिए कहीं कहीं पे कुछ सीटें ऐसी हैं, उनका कुछ जनाधार है, और साथ ही साथ ये भी होता है कि जनता का लगाव भी होता है कि हाँ उनको जनता फिर से एक बार कहीं ना कहीं मौका देती है।
जी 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 जी
अब पश्चिम यूपी में भी आप देख लीजिए, और खास करके जो शिवपाल जी का क्षेत्र है या मुलायम सिंह यादव जी का क्षेत्र है, एटा, इटावा, फर्रुखाबाद, तो यहाँ पे जनता ने इनको लोकसभा के चुनाव में तो परिवार की सीटें हार गए, लेकिन जब विधानसभा का चुनाव आया तो जनता ने कहीं ना कहीं इनको भी मौका दिया कि ये 5 साल तक सरकार में नहीं रहे हैं और इनको एक बार सबक मिल गया है तो शायद दोबारा आवे तो कुछ काम करें।
जी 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 जी
लेकिन सब जगह की जनता ने ऐसा नहीं किया।
जी
जनता को जब लगातार एक विकल्प मिल गया और अच्छा विकल्प के साथ साथ एक मजबूत ऐसी सरकार जिसने पारदर्शी तरीके से काम किया। आप देखिए जब अपराधियों पे कार्रवाइयां हुई तो क्या हुआ कि श्री अखिलेश यादव जी सामने आकर खड़े हो गए और कहा कि नहीं ये तो फला जात के हैं, ये तो फला जात के, ये तो फला जात के हैं।
जी जी जी
किसी को ठाकुर बता दिया, किसी को यादव बता दिया, किसी को मुस्लिम बता दिया।
ठीक
तो इन सारी चीजों का ऐसा प्रभाव हुआ कि जनता ने देखा कि एक योगी एक मुख्यमंत्री अगर अपराधियों पे कार्रवाई कर रहा है तो विपक्ष आकर के कहीं ना कहीं उनको बचाने का प्रयास कर रहा है।
जी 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 जी
तो जब ये सत्ता में आ जाएंगे, अभी तो उनको बचा रहे हैं, सत्ता में आ जाएंगे तो ये क्या करेंगे, इसलिए उनको नकारा।
जी जी
और देखिए ये हमारे लिए खुशी की बात है, हो सकता है कुछ सीटें हमारी कम हुई हो, लेकिन हमारे लिए कहीं पे भी पीछे मुड़ करके झांकने की जरूरत नहीं है और हम आगे की ओर बढ़ रहे हैं।
बिल्कुल जी जी जी
4 प्रदेशों में हमारी सरकार रिपीट की है।
जी
आप देखिए उत्तराखंड में जिस प्रकार से कांग्रेस कह रही थी कि नहीं हम सरकार बनाएंगे, और उत्तराखंड में भी हमारी सरकार बन रही है।
जी चलिए,
तो कुल मिलाकर के 4 प्रदेशों में, गोवा है, उत्तराखंड है, उत्तर प्रदेश है, सब जगह पे अगर भारतीय जनता पार्टी जीत करके आई है तो हमारे लिए खुशी और जश्न मनाने की बात है, ना कि इस पे।
पिछला प्रदर्शन दोहराया है जी, पिछला प्रदर्शन दोहराया आपने जी, बिल्कुल बिल्कुल जी जी बिल्कुल। तो सत्यजीत जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं प्रसपा से। सत्यजीत जी, नेता प्रतिपक्ष बनाया गया है शिवपाल सिंह यादव जी को, जो कि आपके पार्टी राष्ट्रीय अध्यक्ष है। क्या मानते हैं क्या वजह रही, कहाँ कमी हो गई? क्योंकि मुफ्त की राजनीति की बात हुई थी, 300 यूनिट बिजली देने की बात हुई थी और तमाम ऐसे वादे किए गए थे एजेंडे में जो पूरे करने वाले थे अगर सरकार बनती, पर कहीं ना कहीं जनता ने तमाम चीज़ों को नकारते हुए भारतीय जनता पार्टी को दोबारा मौका दिया है। तो क्या मानते हैं क्या मूल कमी रह गई कि अपनी बात ढंग से पहुंचा नहीं पाए, या कुछ जो लगाव हुआ है या कुछ जुड़ाव हुआ है प्रसपा के साथ में या जो अन्य दलों के साथ में, वो कुछ देर से हुआ है, कहीं ना कहीं कुछ कमी रह गई, क्या मानते हैं? जी
चर्चा की बात मैं सुन रहा था तो इन्होंने कहा कि एटा, इटावा, फर्रुखाबाद में शिवपाल जी का गढ़ है, समाजवादियों का गढ़ है, तो वहां पे हमें सीटें नहीं मिली।
जी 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 हम्म
तो इनको मैं दुरुस्त कर दूंगा कि एटा में भारतीय जनता पार्टी को सभी सीटें मिली हैं, फर्रुखाबाद में हम सीटें नहीं पाए हैं, सारी सीटें भारतीय जनता पार्टी को मिली हैं।
जी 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 जी
इटावा में हम चुनाव हार गए हैं।
जी
देखिए, जब समीक्षा होती है तो समीक्षा निष्पक्ष होनी चाहिए।
जी जी
अगर मैंने कहीं हार खाई है, हार मिली है, तो उस हार को हमें स्वीकार करना चाहिए और पुनरावलोकन करना चाहिए तथ्यों पे जा करके कि क्या वजहें हैं जिनकी वजह से हमें हार मिली है।
जी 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 बिल्कुल
भारतीय जनता पार्टी की जहां तक रही बात, ये अपने पक्ष को सही से रख नहीं पा रहे हैं।
जी
ये तीसरे चरण के चुनाव में 42 सीटें अर्जित करते हैं और सीटें कितनी हैं?
जी
59।
जी
पिछली बार इनको कितना मिला था? 49।
जी
तो 49 से 42 पे आए, लेकिन उसी जगह पे हम 17 हैं, मतलब 17 हैं।
जी हम्म जी
तो ये कहना इनका कि तीसरे चरण में जो आलू बेल्ट है, जो जिसको हम कह सकते हैं यादव बाहुल्य क्षेत्र है, जात पात तो मैं नहीं जाता हूँ, लेकिन वहां देखिए, हमें वहां तक सीमित ना करें।
हम्म जी जी बिल्कुल जी
हम पूरे उत्तर प्रदेश में 24 करोड़ की आबादी में बहुत अच्छे से चुनाव लड़े हैं और इतना अच्छा लड़े हैं और हारे नहीं हैं।
जी जी
हाँ, सरकार बनाने में हम असफल रहे हैं ये कह सकते हैं, लेकिन अगर ये कहेंगे कि मैं चुनाव हारा हूं तो मैं चुनाव हारा नहीं हूं।
जी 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 जी
उसका कारण है, देखिए गौरव जी, उसको समझने का प्रयास कीजिएगा आप।
जी।
पिछली मर्तबा जब मैं चुनाव लड़ा था तो मुझे 47 सीटें मिली थी, लेकिन इस बार वो सीटें बढ़ करके मेरी 111 हो जाती है।
जी जी। जी।
और जब ये पिछली बार चुनाव लड़े थे तो इनको 312 सीटें मिली थी, जो घट करके 255 हो जाती है।
जी।
अब आप एक चीज बताइए कि बढ़ने वाला व्यक्ति आगे बढ़ा है कि घटने वाला व्यक्ति को माना जाएगा कि उसका परफॉर्मेंस अच्छा रहा है? ये 255 पर आ जाते हैं, 312 से घटकर जब 255 में आते हैं तो 57 सीटों का नुकसान उनको होता है।
जी बिल्कुल। जी जी। जी जी।
ठीक है, 47 सीटों से बढ़ करके मैं 111 पे जब आता हूं तो 64 सीटों का फायदा मुझे होता है।
जी। बिल्कुल।
अब आ जाइए तथ्य पर।
हम्म
देखिए, हम बार बार कहेंगे कि हम सरकार बनाने में असमर्थ हैं, उसका कारण भी है भारतीय जनता पार्टी एक सोची समझी रणनीति के तहत काम कर रही थी।
हम्म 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 हम्म
ये बात सत्य है कि हमसे कहीं कमियां रह गई होंगी, उन कमियों को हमने ज्यादा गौर नहीं कर पाए या ध्यान नहीं दे पाए, जिसकी वजह से हमें और बेहतर परिणाम लाना चाहिए था, जो परिणाम हम लाने में अक्षम रहे, सक्षम नहीं हो पाए।
हम्म हम्म
एक चीज तो ये हो गई। दूसरी चीज मैं कहना चाहूंगा कि अगर मान लीजिए कि हम त्रिकोणीय चतुष्कोणीय संघर्ष करने में, जैसे कि चुनाव जब आमने सामने का होता है तो उसमें भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रवाद के नाम पर, तथाकथित राष्ट्रवाद, राष्ट्रवाद तो अच्छी चीज है, लेकिन तथाकथित राष्ट्रवाद के नाम पर अथवा फिर जाति धर्म के नाम पर या किसी भी तरीके से भावनाओं को भड़का करके या बरगला करके वो वोट हासिल करने में सफल हो जाती है।
जी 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 हम्म जी हम्म हम्म हम्म
उदाहरण मैं देना चाहूंगा, मणिपुर में इन्होंने बताया कि 4 प्रदेशों में मेरी सरकार बनी, उत्तराखंड में नेट टू नेट फाइट होती है, आमने सामने की लड़ाई होती है, मणिपुर में आमने सामने की लड़ाई होती है, गोवा में आमने सामने की लड़ाई होती है।
जी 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 जी
आप चले आइए, अभी चुनाव होने वाला है, गुजरात में भी आमने सामने की लड़ाई होती है, मध्य प्रदेश से लेकर राजस्थान, जहां जहां भारतीय जनता पार्टी आमने सामने की लड़ाई लड़ती है, त्रिकोणीय और चतुष्कोणीय संघर्ष नहीं होता है, वहां भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीतने में सफल हो जाती है।
जी जी हम्म जी हम्म जी जी
वही रोल इन्होंने उत्तर प्रदेश में दोहराया।
जी
ब्राह्मण शुरू से नाराज थे, मैंने कहा मैं जात की राजनीति नहीं करता, लेकिन अगर किसी जात की नाराजगी किसी से है तो उसको कहा जाएगा, टेलीविजन चैनल पर भी कहा जाएगा।
जी जी जी।
ब्राह्मण शुरू से नाराज थे, लेकिन
वो बात ठीक है सत्यजीत जी, पर मेरा सवाल यहाँ पर यह है कि कमी क्या रह गई, क्योंकि मैं लगातार देख रहा हूँ कि जो जुड़ाव रहा है, जो एक अलगाव रहा है, वो अलगाव आखिरी समय पे हुआ और कहीं ना कहीं जो कमान थी चुनाव की वो अखिलेश यादव अकेले संभालते चले आए, यानी उन्होंने जिनका सहयोग लेना चाहिए था, जो बड़े नाम थे उनको सहयोग लेना चाहिए था, अपने चाचा का भी सहयोग लेना चाहिए था, कहीं ना कहीं ये चीज़ अब मैं देखी है कि सारे प्रचारकों के समय, यात्राओं के समय कहीं ना कहीं अलग थलग रही वो स्थिति, उसका खामियाजा कहीं ना कहीं भुगता है, एक अलगाव रहा जो आखिरी समय में जुड़ा और मेरे ख्याल से तब तक बहुत देर हो चुकी थी। क्या मानते हैं अगर कुछ पहले जुड़ाव होता कुछ बेहतर आता?
देखिए गौरव जी, हमारे यहाँ समीक्षा हो रही है, हम समीक्षा कर रहे हैं।
जी
और देखिए, 2-1 दिन के अंदर हम समीक्षा नहीं कर सकते। बड़ा चुनाव है, उत्तर प्रदेश बहुत बड़ा प्रदेश है, 24 से 25 करोड़ की आबादी का क्षेत्र है और आप मान के चल सकते हैं जो है कि हमारी समीक्षा चल रही है और समीक्षा करके हम ये तय करेंगे कि किन कमियों की वजह से और कौन कौन से कारण है जिसकी वजह से हम बहुत बेहतर परिणाम नहीं ला पाए।
जी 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 जी
बहुत बेहतर परिणाम को मतलब सरकार तक नहीं पहुंच पाए।
चलिए जी
तो उस पर हम गौर करेंगे, समीक्षा करेंगे, बैठेंगे और बैठ रहे हैं और हम जानते हैं कि उसमें हम सुधार लाएंगे और सुधार ला करके देखिए, अभी भी मैं फिर कहूंगा कि ये है हार एक विराम है, मेरा अपना मानना है और मेरा नहीं मानना है, ये शिवमंगल सिंह सुमन हमारे यहाँ के बहुत बड़े कवि थे, उन्होंने कहा ये हार एक विराम है, जीवन महासंग्राम है।
जी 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 हाँ जी जी बिल्कुल बिल्कुल जी बिल्कुल हमारे साथ जी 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 जी
तो अभी महासंग्राम बचा हुआ है, आगे देखें आगे क्या होता है, आगे आगे देखिए क्या होता है। अभी तो बहुत कुछ बचा है, हम सुधार करके जनता के हित के लिए, जनता के हकूक के लिए, जनता के लिए सड़कों पर उतरेंगे। कहीं भी अगर जनता के हित में कोई काम नहीं हो रहा है और कहीं भी जनता की आवाज अगर दबाई जा रही है तो समाजवादी पार्टी उसके लिए काम करेगी और जनता के हित के लिए, हकूक के लिए लड़ाई लड़ने का काम करेगी।
जी हम्म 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 जी
सवाल हार का नहीं है, सवाल संघर्ष का।
चलिए ठीक है, ठीक है। हमारे साथ हमारी पार्टी से अनुराग मिश्रा जी जुड़ चुके हैं। अनुराग जी, क्या मानते हैं कि केजरीवाल मॉडल लेके पंजाब में गए थे, मॉडल पे आपको सीटें मिली, वहां सरकार बनाने जा रहे हैं। वही मॉडल लेके गोवा में गए थे, वहां पर भी आपको सीटें मिली, भले कम मिली पर प्रयास वहां भी किया। उत्तर प्रदेश में वही मॉडल लेके आए थे और मुफ्त की बिजली की बात और मुफ्त की राजनीति की बात आप शुरुआत की थी। आपको देख के अन्य लोगों ने भी कहा कि हम भी मुफ्त बिजली देंगे, तमाम चीजें बात कही। और आम आदमी पार्टी लगातार बोल रही थी कि जनता हमको स्वीकारेगी कि हम सबसे पढ़े लिखे और सबसे योग्य प्रत्याशी हमने उतारे हैं, जिनका कोई आपराधिक रिकॉर्ड नहीं, जिनकी कोई अन्य कोई ऐसी बात नहीं है जो खराब हो या उनका कोई अपराध में लिप्त रहे हो, ऐसा कोई बात नहीं, हमारे सबसे सुयोग्य और पढ़े लिखे इंजीनियर, पीएचडी और तमाम प्रत्याशी आपने उतारे थे। तो कहाँ कमी रह गई कि जनता ने बिल्कुल से नकार दिया, एक भी सीट नहीं मिली और सरकार बनाने के दावे तो बहुत दूर की बात है। कहाँ कमी रह गई भैया अनुराग जी?
रही है।
जी
और जहां तक मैं समझता हूं, भारतीय जनता पार्टी ने जो 5 साल सरकार चलाई है और फिर से जो रिपीट की है, और जो आपको ये दिख रहा है कि उनके परसेंटेज भी कुछ न कुछ वोटों के बढ़े हुए हैं, उसके पीछे कारण ये रहा है कि एक तो AIMIM जो उनकी मदद की है, एक तो वह कारण रहा है जिससे सीटें बढ़ी हैं।
जी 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 अच्छा
दूसरी तरफ बहुजन समाज पार्टी ने पर्दे के पीछे से पूरी तरह से इनकी मदद करी है और बहुजन समाज पार्टी के वोट जो है वो ट्रांसफर होकर के इनके पास तक गए हैं, जिसकी वजह से ये चीजें आपको दिख रही हैं।
हाँ अच्छा अच्छा
दूसरी चीज जो आपको ये लग रहा है वो इसलिए ऐसा लग रहा है क्योंकि भारतीय जनता पार्टी की सत्ता के समय में जो स्थितियां बनी थी उसकी वजह से लोग जो त्रस्त थे वो विकल्प के तौर पर उनको ऐसा लग रहा था कि एक समाजवादी पार्टी, चूंकि आम आदमी पार्टी मुद्दों की राजनीति आम आदमी पार्टी ही कर रही थी, लगातार 21-21 मुकदमे होते हैं माननीय संजय सिंह जी पर, लेकिन जितना भी मुद्दे उठाने का काम था वो माननीय संजय सिंह जी उठा रहे थे।
जी जी जी। हाँ। हाँ। जी। जी। बिल्कुल।
वही सारी चीजों को इनके जो वास्तविक विपक्ष की भूमिका थी वो संजय सिंह जी ही कर रहे थे।
जी।
लेकिन चूंकि लोगों को ये लग रहा था कि इनके पास अभी संगठन नहीं है गांव-गांव में और ये विकल्प नहीं बन पाएंगे, इस वजह से समाजवादी पार्टी की तरफ लोगों ने देखा और ये पूरा का पूरा चुनाव बाईपोलर हुआ।
जी। अच्छा। हम्म।
लेकिन समाजवादी पार्टी भी अपेक्षा के अनुरूप वो परिणाम नहीं दे पाई और सरकार बनाने तक स्थितियों में नहीं पहुंच पाई।
हम्म। हम्म।
उसका कारण यही है कि भारतीय जनता पार्टी को पर्दे के पीछे से AIMIM और बहुजन समाज पार्टी दोनों ने मिलकर के मदद करी है, जिसकी वजह से आज ये स्थिति में पहुंचे हुए हैं।
हम्म। तो जी। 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 तो आप ये मानते हैं कि आप लड़ाई में नहीं थे?
बाकी मुद्दों की जहां तक बात है, मुद्दों की जहां तक बात है उसमें हमारी विजय हुई है।
जी। अनुराग जी। जी।
हम ये मुद्दों में चाहे वो बिजली का मुद्दा रहा हो या और जो जनहित के मुद्दे रहे हों, उसको उत्तर प्रदेश की राजनीति के केंद्र में लाने में हम कामयाब हुए हैं।
जी। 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 चलिए ठीक है, पर ये बताइए, तो मानते हैं कहीं ना कहीं लड़ाई में नहीं थे?
और आप ये देखिएगा,
आपका मानना है कि कहीं ना कहीं लड़ाई में नहीं थे, आपने इसको स्वीकारा है कि आप लड़ाई में नहीं थे?
नहीं, वो तो मानना क्या है, वो तो जनता ने बताया है।
जी।
लेकिन मैं आपको बता दूं, जनता के बीच में जब हम लोग जा रहे थे, हर जगह यही सुनने को मिल रहा था कि काश आप लोग आ जाएं तो बहुत अच्छा है, लेकिन चूंकि अभी हमको परिवर्तन के लिए वोट करना है, इसलिए हम अभी आपके साथ नहीं आ सकते हैं।
जी। जी। हाँ। अच्छा। हम्म। अच्छा, उन्होंने स्पष्ट कह दिया है।
ये लेकिन 27 आपका होगा, लेकिन 27 आपका होगा, ये हर जगह हर एक वोटर हमसे कह रहा था।
जी। अच्छा, 27 हमारी पार्टी का होगा। केसी जैन साहब बोल रहे हैं कि AIMIM और बहुजन समाज पार्टी ने आपको सहयोग किया है, इसलिए पीछे से, पर्दे के पीछे से सरकार बना ली है, उनका वोट आपको ट्रांसफर हो गया है, यही कारण है सरकार आप दोबारा बना ली है।
अच्छा प्रश्न किया, मैं सुन रहा था अनुराग जी को और मैं इनके इन्हीं प्रश्नों का मैं स्वयं जवाब देना चाह रहा था और आपने भी उसको नोट किया और वही प्रश्न आपने किया।
जी। जी।
देखिए, 2017 के इलेक्शन में यही समाजवादी पार्टी ने कांग्रेस के साथ गठबंधन किया और उसके बाद में 2019 में इसी समाजवादी पार्टी ने बहुजन समाजवादी पार्टी के साथ गठबंधन किया।
जी। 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 जी।
तो 19 के बाद में अगर देखा जाए तो करीब 2 साल के बाद 22 में तो इलेक्शन हो गया, 20-21 2 साल के बाद में इलेक्शन हो गया 22 में।
जी
तो ऐसे में अभी जस्ट पहले, इस चुनाव के जस्ट पहले बीएसपी ने गठबंधन किया समाजवादी पार्टी के साथ में और गोपनीय रूप से समर्थन कर दिया भारतीय जनता पार्टी का।
जी जी
तो ये दो चीजें एक साथ कैसे हो सकती हैं? या तो वो समाजवादी पार्टी का समर्थन कर रहे थे, उनके साथ तो उन्होंने खुला गठबंधन किया।
जी
और फिर एक चीज है कि ये आम आदमी पार्टी तय करेगी कि ये बीएसपी तय करेगी कि कौन किसके साथ में है।
बिल्कुल।
बीएसपी की बहन मायावती जी ने सामने आकर के कहा कि हमारा किसी के साथ कोई गठबंधन नहीं था।
जी जी
ये जरूर है कि जनता ने हमको अस्वीकार किया है, लेकिन हम लड़ेंगे, अभी हम पीछे नहीं हटेंगे।
जी बिल्कुल।
कुछ और परसेंटेज मेरा डाउन हुआ है, भले ही हमारी एक सीट आई है, लेकिन हम लड़ेंगे आगे और जो है मजबूती से लड़ेंगे।
जी जी जी
तो किसकी बात मानी जाए? उनकी पार्टी का डिसीजन आम आदमी पार्टी कर रही बैठ करके। तो देखिए, जहां तक बात है कि इन्होंने स्वयं एक बात अच्छी है कि कम से कम आम आदमी पार्टी के साथ ही आदरणीय अनुराग जी ने कम से कम यह स्वीकार किया कि हाँ, भारतीय जनता पार्टी जीती।
जी। जैन साहब ये बात तो कल संजय राउत भी बोले हैं। जैन साहब एक बात तो संजय राउत भी बोले हैं, कल उन्होंने कहा था कि असदुद्दीन ओवैसी और बसपा सुप्रीमो मायावती को भारत रत्न देना चाहिए। उन्होंने भारतीय जनता पार्टी का साथ दिया है और उनकी बी टीम है ये, वो भी बयान दिए थे ट्वीट के माध्यम से।
<laughs> देखिए जी जी, नहीं नहीं, दरअसल ऐसा है कि सिद्धू जी के वहां पर पंजाब में नाराज होने के बाद जिस प्रकार से कांग्रेस को आम आदमी पार्टी का एक तरीके से अंदरूनी सपोर्ट मिला, उसी तरीके से समझ रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी को बहन जी का और ओवैसी का सपोर्ट मिला, तो आपको भी आना चाहिए था साथ में।
जी जी जी
अगर हमारी सरकार अच्छा काम कर रही है और जनता हमारे साथ में है, और आपने इस चीज को स्वीकारा भी कि जनता, हम जहां जहां जाते थे जनता कह रही थी हमसे कि हम चाह तो रहे आपको, लेकिन वोट आपको नहीं देंगे क्योंकि अभी हमको बदलाव करना है।
जी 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 बिल्कुल। जी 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 जी। अच्छा, बहुत बढ़िया।
तो आपको तो जनता ने सिरे से खारिज कर दिया ना, आप इस चीज को स्वीकार कर रहे हैं।
जी
लड़ाई में भी आप नहीं थे, आप इस चीज को भी मान रहे हैं।
चलिए
लड़ाई में यहाँ पे समाजवादी पार्टी थी, समाजवादी पार्टी ने अच्छा प्रदर्शन किया, लेकिन अगर समाजवादी पार्टी इस प्रदर्शन का जश्न मना रही है तो हमें लगता है कि इससे ज्यादा उनके लिए शर्मनाक कोई बात नहीं होगी।
चलिए चलिए बिल्कुल जी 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 बिल्कुल।
वो आए थे लड़ने के लिए, वो बना रहे थे सरकार, वो 400 पार जा रहे थे। कई जगह पे वरिष्ठ वरिष्ठ नेताओं के बयान है, एक बार अखिलेश जी का स्वयं का बयान आया, श्री अखिलेश यादव जी का, कि हम तो 400 सीटें लेके आ रहे हैं, बाकी 3 पार्टियों को एक ही सीट मिल जाएगी। हुआ क्या? हुआ क्या?
जी
उत्तर प्रदेश में हम पूर्ण बहुमत की सरकार बना रहे हैं, 250 से ज्यादा सीटें हम लेकर के आए, और उसके बाद में कांग्रेस को क्या मिला और बीएसपी को क्या मिला, एक एक सीट मिली।
जी जी बिल्कुल। जी जी
और रही बात बसपा की, तो प्रसपा को तो समाजवादी पार्टी ने स्वयं खारिज कर दिया। 100 सीटें श्री अखिलेश यादव जी मांग रहे थे, लेकिन श्री अखिलेश यादव जी ने उनके साथ क्या किया, उनके बेटे तक को टिकट नहीं दिया, उनकी पार्टी को बिल्कुल खत्म कर दिया अखिलेश यादव जी ने, शिवपाल जी की पार्टी को, उनके बेटे तक को टिकट नहीं दिया। तो कुल मिलाकर के प्रसपा को तो समाजवादी पार्टी ने खारिज कर दिया। चलिए अच्छी बात है, आप कह रहे हैं कि बीएसपी हमारे साथ थी, ओवैसी हमारे साथ थे, हो ना हो प्रसपा भी हमारे साथ आ गई हो, क्योंकि उनको टिकट दिया नहीं, उनके अंदर भीतरघात था, उनका सब लोग विरोध कर रहे थे समाजवादी पार्टी का, प्रसपा के लोग भी समाजवादी पार्टी का विरोध कर रहे थे, क्योंकि श्री शिवपाल यादव जी अपने आप को अपमानित महसूस कर रहे थे। कई जगहों के वीडियो आए जो अपना ये रथ लेकर के चल रहे थे अखिलेश यादव जी, उसके हैंडल पे बैठे हुए थे शिवपाल जी, और उनका बुझा हुआ चेहरा, जब उनसे कहते थे हाथ हिलाइए बाहर खिड़की में देख करके, तब वो हाथ उठाते थे। तो कुल मिला करके जिस प्रकार से पहले अपमानित किया और एक तरीके से आदरणीय शिवपाल जी ने समर्पण कर दिया और पार्टी को, उसके बाद में भी उनको सम्मान नहीं मिला।
चलिए जवाब लेंगे
और हमें लगता है कि अब शायद उनको समझ में आए कि शिवपाल जी की पार्टी में क्या भूमिका थी।
चलिए जवाब लेंगे सत्यजीत जी।
तो ये जो भीतरघात है, हो सकता है इसी भीतरघात की वजह से जीते हो।
जवाब लेंगे सत्यजीत जी से, पर पहले हम जो हमारे जनता संघर्ष मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष बैठे हुए हैं, सुभाष जी, क्या मानते हैं जिस तरह से पूरा चुनाव हुआ, आपने पूरा चुनाव देखा और आप भी जनता के बीच लगातार जाते हैं, जनता के बीच आपकी बातचीत भी होती है, किस तरह से देखते चुनाव में क्या गलतियां रह गई विपक्ष से और क्या गलती अच्छा किया सत्ता पक्ष ने जो दोबारा उनको सरकार में मिली है, बनाने जा रही है? विपक्ष कहीं ना कहीं सीटें जरूर बढ़ी है पर सरकार बनाने की दौड़ में थे, पर सरकार नहीं बना पाए, क्या मानते क्या कमियां रह गई?
नहीं गौरव जी, सबसे पहले तो मैं स्पष्ट कर दूं कि भारतीय जनता पार्टी दोबारा सरकार के अंदर आई है। अगर हम देखा जाए तो भारतीय जनता पार्टी की कोई उपलब्धि नहीं थी। ये दूसरी बात है कि समाजवादी पार्टी और उसके साथ में जो भी गठबंधन थे, जो अलायंस के नेता लोग थे, वो उत्तर प्रदेश की जनता को वो यकीन दिलाने के अंदर असफल रहे। इस चीज़ को इन्हें मानना पड़ेगा। उत्तर प्रदेश की जनता उन चीज़ों की बात को उनको समझ नहीं पाई, इसकी वजह से उन्होंने इनको नकार दिया। अच्छा, अभी थोड़ी देर पहले अनुराग मिश्रा जी बोल रहे थे कि बाईपोलर हुआ यहाँ पे, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि उत्तर प्रदेश का चुनाव बाईपोलर हुआ, क्योंकि यहाँ पे मैं स्पष्ट कर देना चाहता हूँ कि मुस्लिम कम्युनिटी ने पहले से ही मन बना के रखा था कि भारतीय जनता पार्टी को हराने में जो सक्षम है उसे हम वोट देंगे। यानी जाहिर सी बात थी कि उत्तर प्रदेश के अंदर जो चुनाव था वो सिर्फ और सिर्फ भारतीय जनता पार्टी के बीच और समाजवादी पार्टी के बीच में था, तो कहीं पोलर हुआ ही नहीं। तो ये पहले करेक्शन कर लें कि पोलर हुआ नहीं था। ये पोलर का नाम देके अपनी नाकामयाबी को अगर छुपाना चाहे अलग बात है। उत्तर प्रदेश की जनता इतनी बेवकूफ़ नहीं है, वो पूरी तरह समझदार हो चुकी है। सबसे बड़ी बात यहाँ पे ये आ रही है कि जो उत्तर प्रदेश की जनता को जिन्होंने वादे किए थे, जो मुफ्त की राजनीति जो चल रही थी, उत्तर प्रदेश की जनता ने पूरी तरीके से मुफ्त की राजनीति को नकार दिया। ये समाजवादी पार्टी का बहुत बड़ा फेलियर है। इनको आत्ममंथन करने की जरूरत है।
लास्ट टाइम पे इन्होंने अखिलेश यादव जी ने जो टिकट के बंटवारे भी किए थे वो भी इनकी हार का सबसे बड़ा कारण है, प्रमुख वजह है।
जी
इसको भी अवतारा जी को एक्सेप्ट करना पड़ेगा। मंथन कर रहे हैं ये लोग, समीक्षा कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन वास्तविकता ये थी, और ये मेरे वरिष्ठ हैं, ये अतवारा जी अच्छी तरह वाकिफ भी हैं, वो बोलना नहीं चाहेंगे, लेकिन सच्चाई भी यही है कि टिकट का बंटवारा भी पूरी तरीके से गलत हुआ था।
जी
लास्ट टाइम पर टिकट दिए गए थे, जो विनिंग सीटें थी समाजवादी पार्टी की, वो सीटें भी कहीं ना कहीं इन्होंने टिकट बंटवारे की वजह से गंवा दी।
जी जी जी
और भी बहुत सारी ऐसी चीजें थी जिसके अंदर सुभाषपा को भी अगर हम ले लें, सुभाषपा भी अगर 2017 से पहले अगर हम देख लिया जाए तो सुभाषपा का कोई अस्तित्व नहीं था।
जी जी
उन्होंने इसके पहले जितने भी चुनाव लड़े अपने बल पर, वो कभी सत्ता के अंदर नहीं आ पाए।
जी जी
भारतीय जनता पार्टी का जब उन्हें सहयोग मिला 2017 के अंदर जाके, तब उन्हें उनके पास जाके 4 या 5 शायद विधायक हुए थे, तो उनका कोई वोट बैंक नहीं था।
जी जी
अखिलेश यादव जी ने जब जब गठबंधन किया, मुझे लगता है जमीनी स्तर पर उसको बिना जाने बिना समझे उस गठबंधन को किया और वो गठबंधन पूरी तरह से फेल हुआ।
जी जी जी
बल्कि इसके उलट शायद अगर वो शिवपाल सिंह यादव जी की पार्टी को थोड़ा सा प्रमोशन कर देते या सीटें बढ़ा सकते थे तो कुछ हो जाता।
जी
मैं अतवारा जी, मैं उनकी केसी जैन जी की बातों से पूरी तरह सहमत हूँ। कहीं ना कहीं प्रसपा की पार्टी के जो लीडर, उन्होंने भीतरघात किया है समाजवादी पार्टी को हराने के अंदर, इसकी वजह से वोटों का बिखराव हुआ है।
हम्म जी जी
लेकिन एक निर्णय मेरे हिसाब से जो मेरा मानना है, समाजवादी पार्टी के सुप्रीमो का जो भी निर्णय था नेता प्रतिपक्ष बनाने का, मेरे हिसाब से सुप्रीमो उन्होंने शिवपाल जी को बनाया, ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन यह निर्णय उन्हें खुद करना था, उन्हें नेता प्रतिपक्ष बनना था, क्योंकि उत्तर प्रदेश की जनता ने जो 111 125 उनके गठबंधन को सीटें दी है, वो अखिलेश जी को देख के दी है।
जी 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 बिल्कुल। जी
अखिलेश जी को ये सोचना पड़ेगा कि अगर उन्हें मुख्यमंत्री बनना रहे तो विधायक बनने चले जाते हैं, मुख्यमंत्री नहीं बनते तो फिर सांसद बनने चले जाते हैं।
जी जी
उत्तर प्रदेश की जनता उन्हें उत्तर प्रदेश के अंदर संघर्ष करते हुए देखना चाहती है।
जी
ये कहीं ना कहीं इनका बहुत बड़ा गलत फैसला है, इनको इसका दूरगामी परिणाम देखना पड़ेगा।
जी
मैं ये नहीं कहता कि शिवपाल जी की जो काबिलियत उसके ऊपर मैं संदेह नहीं कर रहा हूँ, जाहिर सी बात है बहुत बड़े नेता है, उन्होंने बहुत संघर्ष किया है और समाजवादी पार्टी को इस मुकाम पर लाके खड़ा भी किया है, लेकिन अखिलेश जी को सामने आना था, संघर्ष करना था, क्योंकि उनके कार्यकर्ताओं का, उनकी पार्टी के जो वरिष्ठ नेता लोग हैं, जो उनके विधायक हैं, भले जीत के आए हैं, लेकिन उनका मनोबल पूरी तरीके से टूटा हुआ है।
जी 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 जी
उनके मनोबल को बढ़ाने के लिए उनको मैदान में आना ही चाहिए था।
जी सुभाष जी, अभी आपने देखा है कि एक जो आप कह रहे हैं वोट बैंक, कुछ मुस्लिम बहुल क्षेत्र रहे हैं जहां पर भी भारतीय जनता पार्टी को सीट मिली है, नहीं उनके पिताजी जीते हैं। अगर हम बात करें बागपत की, बागपत नगर सीट की और बड़ौत विधानसभा की, दोनों जगह पे भाजपा प्रत्याशी खड़े हुए थे और मुस्लिम बहुल सीटें हैं और दोनों पर भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी को जीत हासिल हुई है।
जी बिल्कुल गौरव जी,
तो क्या मानते हैं मुस्लिम बहुल वोट भी उनको मिले हैं?
जी गौरव जी, मैं इस बात को डिनाई नहीं करता हूँ, लेकिन ये वास्तविकता है कि अगर परसेंटेज के अंदर उसको काउंट किया जाए तो 90% वोट मुस्लिमों का भारतीय जनता पार्टी को नहीं मिलता। ये मेरे मित्र केसी जैन जी वाकिफ है इस चीज़ से।
जी जी जी
लेकिन हाँ, कुछ मुस्लिम भाइयों ने, कुछ मुस्लिम महिलाओं ने जो 3 तलाक के मोदी जी के जो बिल थे जिसके ऊपर वो बड़ी खुश थी, उसके आधार पर उन्होंने वोट दिया है, 370 के आधार पर वोट दिया है।
जी जी जी
तो ऐसा नहीं है मुस्लिमों का वोट आया, पर जिस तरीके से बोला जाए कि उस तरीके से जो वोट आना चाहिए था उस तरीके से मुस्लिम पहले भी भारतीय जनता पार्टी को वोट नहीं करता था, अब भी वोट नहीं करता है।
जी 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 जी
इसको आपको स्वीकार करना पड़ेगा।
बिल्कुल।
ये वोट पूरी तरीके से भारतीय जनता पार्टी के अगेंस्ट गया है, समाजवादी पार्टी को गया, उसके गठबंधन के प्रत्याशियों को गया है।
जी जी। तो सतीश जी, केसी जैन साहब को भी सुना और सुभाष चंद्र यादव जी को सुना आपने, क्या मानते हैं कि जो नेता प्रतिपक्ष बनाया गया है, उन्होंने कहा है कि उनको जिम्मेदारी संभालनी चाहिए खुद, और किसी साहब का कहना है कहीं ना कहीं अनदेखी जो हुई थी उसका खामियाजा भुगतना पड़ा है, बेतरघात हुआ है। क्या मानते, कहा था सहमत इस बात से?
देखिए, सुभाष जी की बात को जो कुछ सुनाई पड़ा, पूरा नहीं सुनाई पड़ा, लेकिन मैंने सुनने का प्रयास किया।
जी।
नेता प्रतिपक्ष की बात रही तो पिछले मर्तबा भी जब हम 47 सीट पाए थे तो आदरणीय अखिलेश यादव जी नेता प्रतिपक्ष नहीं बने थे।
जी।
देखिए, जो लीडर होता है, लीडर का मतलब जिसके नेतृत्व में हम चुनाव लड़ते हैं, जो मुख्यमंत्री का दावेदार है या हमारी पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष है, अगर वो नेता प्रतिपक्ष बन करके अपने को वही उलझा देगा तो जाहिर सी बात है कि और सारे काम संगठन से लेकर के या फिर राष्ट्रीय अध्यक्ष का बड़ा बृहद काम होता है, बहुत बड़ा काम, तो वो जनता के बीच में नहीं जा पाएगा, लोगों के बीच में नहीं जा पाएगा, अपने समीकरणों को नहीं बना पाएगा और तमाम समीकरण टूट जाएंगे, जिसकी वजह से कभी भी मेरा अपना मानना यह है किसी भी राष्ट्रीय अध्यक्ष को नेता प्रतिपक्ष की जिम्मेदारी नहीं लेनी चाहिए।
जी जी जी। लेते ले जी जी। हम्म हम्म हम्म।
एक तो ये हो गया। अगर यही होता तो पिछली बार हम अखिलेश जी को नेता प्रतिपक्ष की जिम्मेदारी लेते हुए देखते, लेकिन ऐसा नहीं हुआ था।
जी जी जी।
तो नेता प्रतिपक्ष की जिम्मेदारी जब दूसरे को दे दी जाती है, ऐसे व्यक्ति को जो जिम्मेदार हो, जिसका अनुभव हो, लंबा अनुभव हो, जो बात को, क्योंकि विपक्ष मजबूत है, 111 सीटों का विपक्ष होगा, मतलब हमारी अपनी 111 सीटें होंगी, तो उन सीटों का नेतृत्व कौन कर पाएगा, उन लोगों का नेतृत्व कौन कर पाएगा?
हम्म। जी जी। हम्म। जी।
तो बेहतर नेतृत्व अगर मिल रहा है तो जरूरी नहीं कि राष्ट्रीय अध्यक्ष जी उसका नेतृत्व स्वयं स्वीकार करें।
हम्म। जी। हम्म।
पहली बात तो ये हो गई सुभाष जी की तरफ से।
जी जी जी।
अब दूसरी बात मैं कहूंगा, अभी भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता जी कह रहे थे कि रथ यात्रा पर उन्होंने टिप्पणी की,
हम्म। जी।
गौरव जी, मैं सत्यजीत जी अवतारा के सवाल का जवाब देना चाह रहा था।
हमें ऐसा लगा कि जैसे रथ यात्रा की सारी स्क्रिप्ट जो है इन्होंने ही लिखी थी।
हाँ, अभी करवाते हैं।
हेलो, हमें ऐसा लगा कि जैसे रथ यात्रा की सारी स्क्रिप्ट इन्होंने ही लिखी थी।
जी। अच्छा।
शिवपाल जी, आदरणीय शिवपाल जी कहाँ बैठेंगे, कहाँ बैठाया गया, हाथ कब उठाया गया, हाथ उठाने के लिए कब बोला गया, कब उन्होंने हेलो हाय किया, कब उन्होंने बाय बाय किया, कब जनता की तरफ मुखातिब हुए, कब नहीं हुए।
जी जी। हाँ। जी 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 जी।
स्क्रिप्ट राइटर ये नहीं थे और स्क्रिप्ट राइटर होना भी नहीं चाहिए इनको।
पर सीट तो एक ही दी गई थी
इनका अपना दल है, उसके स्क्रिप्ट राइटर हो ये, लेकिन हमारे दल के स्क्रिप्ट राइटर ये नहीं हो सकते
सत्यजीत जी, पर सीट तो एक ही दी गई थी, पर सीट तो एक ही दी गई थी, बस केवल जसवंत नगर सीट दी गई थी।
जी। देखिए, फिर मैं कहूंगा, आपकी बातों का उत्तर इसी में मैं जोड़ते हुए कहूंगा, जो भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता जी ने प्रश्न उठाया था कि हमें सीटें एक मिली, और इन्होंने कहा कि समाजवादी पार्टी ने आदरणीय शिवपाल सिंह, हम कह नहीं पाएंगे कि उनको किनारे कर दिया।
जी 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 जी
मैं इनको बताना चाहूंगा कि समाजवादियों का इतिहास थोड़ा पढ़ लें, और पढ़ इसलिए लें कि समाजवादी के हम विचारधारा से जुड़े हुए लोग हैं।
जी। हम्म। जी
हमारे लिए प्रश्न नहीं रहता कि एक सीट है कि दो सीट है कि 14 है कि 40 है।
जी
हम संघर्ष करने वाले लोग होते हैं और हम त्याग करना जानते हैं, और त्याग हमने किया।
जी जी
और त्याग करने के बाद ही कोई चीज हासिल होती है। देखिए, राजनीति में इंतजार करना चाहिए, वेट एंड सी का फार्मूला भी अपनाना चाहिए। इसलिए अपनाना चाहिए कि हम जनाकांक्षाओं पे खरे कैसे उतरे, एक सीट लेकर के उतरे कि तमाम सीटों को लेकर के उतरे, दोनों के बीच में जनाकांक्षाओं पे हम खरा कैसे उतरेंगे, इस पे बात होती है। बात ये नहीं रह जाती कि हमें एक सीट मिलेगी, 14 सीट मिलेगी, 40। देखिए, समाजवादी विचारधारा की पार्टी प्रसपा है, प्रगतिशील समाजवादी पार्टी लोहिया, और समाजवादी विचारधारा की पार्टी समाजवादी है।
चलिए, किसी जैसा कुछ जवाब बोलने जा रहे हैं।
देखिए, हम विचारधारा से जुड़े हुए लोग एक सीट, 2 सीट, 14 सीट की
नहीं, मैं
सर सुभाष जी को ले लेते हैं, सुभाष जी कोई जवाब चाहते हैं।
बात नहीं करते।
सुभाष जी क्या कहना चाहेंगे?
गौरव जी, मैं भी बोल रहा था ना थोड़ी देर पहले कि प्रसपा के जो लीडर्स थे या जो उनके कार्यकर्ता थे उनके भीतरघात की वजह से भी समाजवादी पार्टी आ रही है।
जी
मेरे
उस पर भी मैं आ रहा हूँ, हमारी बात सुन लें।
सवाल का जवाब सत्यजीत अवतारा जी ने खुद ही दे दिया।
जी
उन्होंने सीधे सीधे ये चीज इंगित कर दी है कि नेता प्रतिपक्ष की जो जिम्मेदारी होती है अनुभवी लीडर को दी जाती है, यानी ये मानते हैं कि इनके समाजवादी पार्टी के लीडर पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव अनुभवी नहीं है।
हाँ
तो ये इन्होंने स्पष्ट, देखिए आपने ही मैंने कुछ नहीं बोला,
नहीं नहीं, ये बात नहीं, मैंने कहा राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को जिम्मेदारी नहीं लेनी चाहिए,
जी
आपने ही बोला पहली बात नहीं, आपने बोला है, इस
उसके बाद जो अनुभवी बचता है उसको देना चाहिए। आप बातों को तोड़िए मत, बातों को
जी
खत्म होने के बाद उस वीडियो को देखिएगा।
तोड़ मरोड़ के देखिए, आप शब्दों को मत पकड़िए,
जी
नहीं, शब्दों को ही पकड़ा जाता है।
शब्दों में मत उलझाइए।
देखिए सर,
आप शब्दों के जादूगर हैं, भारतीय
जी जी जी
नहीं, मैंने शब्दों को जादूगरी नहीं की, आपने जस्ट अभी बोला है, यानी आप सीधे सीधे अखिलेश जी की
जनता पार्टी भी शब्दों की जादूगर है, तो शब्दों की जादूगरी मत कीजिए। देखिए, आप तर्क संगत बात कीजिए, तथ्यात्मक बात कीजिए, तर्क
बारी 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 बारी
परिपक्वता पे आप सवाल उठा रहे हैं।
ये कोई बात नहीं। मैंने पहले उसका
दूसरा, गौरव
जी सत्यजीत जी सुन लीजिए,
विश्लेषण किया कि राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को जिम्मेदारी
जी, नेता
सत्यजीत जी सुन लीजिए
नहीं लेनी चाहिए, उसके बाद जो बचता है,
प्रतिपक्ष का जो इन्होंने बोला,
जी सत्यजीत जी सुन
योग्य हो, अनुभवी हो, उसको देना चाहिए। ये मैंने,
गौरव देखिए, पहले तो उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया, अब उसको डिनाई कर रहे हैं।
लीजिए जवाब, बारी बारी से जवाब लीजिए। जी जी
दूसरा जो उन्होंने बोला है कि राष्ट्रीय अध्यक्ष को नेता प्रतिपक्ष का पद शोभा नहीं देता, तो मैं समझता हूं इनके एक अलायंस ही पार्टी आरजेडी, बिहार की पार्टी है, हमारे पड़ोसी राज्य की पार्टी है, जिसके सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव जी हैं।
जी जी जी
लेकिन आरजेडी का जो पिछला विधानसभा चुनाव लड़ा गया था अभी जल्दी ही, वो तेजस्वी यादव के नेतृत्व के अंदर लड़ा गया, तो वही मुख्यमंत्री का चेहरा थे।
हम्म जी जी जी
तो वो तेजस्वी यादव नेता प्रतिपक्ष क्यों बने?
जी
उनको भी नहीं बनना था ना नेता।
जी
अगर कोई विधानसभा के अंदर या प्रदेश के अंदर मुख्यमंत्री के चेहरे के तौर पर लड़ता है और प्रदेश की जनता उसको वोट देती है, अपना नेता चुनती है, तो उसकी जिम्मेदारी बनती है कि प्रदेश के अंदर रह के वो सरकार के अगेंस्ट लड़े, उनके मुद्दों को जनता के बीच में जाकर लेके जाए।
जी जी जी
ये नहीं होता है कि अगर हार गए तो फिर राष्ट्रीय अध्यक्ष के नाते हम चले जाएं छोड़ के संसद के अंदर दिल्ली की राजनीति करें।
जी
प्रधानमंत्री नहीं बनने वाले अखिलेश यादव।
लीजिए
दिल्ली की राजनीति करने के लिए आप जो भेज रहे हैं, आपके पास देखिए सवाल का जवाब नहीं था, इसलिए आप उसको अलग घुमा के लेके जा रहे हैं। अखिलेश यादव प्रधानमंत्री नहीं बनने वाले कि वो दिल्ली की राजनीति करेंगे।
जी
उनको मुख्यमंत्री बनना था तो उनको प्रदेश की राजनीति करनी थी।
ये भविष्य वक्ता भी हैं, बड़ी मुश्किल तो ये है कि वक्ता भी हैं, भविष्य वक्ता भी हैं। इनको मैं वक्ता मानूं कि भविष्य वक्ता मानूं?
पहली बात सुन तो लीजिए, सुन तो लीजिए
पहले आप देखिए गौरव जी, कंफर्म कर लीजिए
सत्यजीत जी, सत्यजीत जी जी
अतवारा जी, सुन तो लीजिए।
कि पैनल पे आपने वक्ता को बैठाया है कि
अरे आप मेरे वरिष्ठ हैं, सुन तो लीजिए।
जी जी जी
भविष्य वक्ता को बैठाया है, पहले ये कंफर्म कर लीजिए।
अतवारा जी आप सुन तो लीजिए, सुन तो
नहीं
अभी जवाब लेते हैं
लीजिए।
नहीं, मैं पूछ रहा हूँ वक्ता है आपके भविष्य वक्ता है?
आप।
अच्छा ये बताइए, अगर मैं तो वक्ता, मैं वक्ता ही, भविष्य वक्ता नहीं, अगर मैं आपकी पार्टी में जो सिंह जो गाना लॉन्च हुआ था,
नहीं, आप तो कह रहे हैं कि मैं अखिलेश का बता रहा हूँ कि प्रधानमंत्री नहीं बन सकते।
जी जी जी।
तो आप भविष्यवक्ता भी हैं क्या?
मैं आपको बता रहा हूँ, आप ही की उस चीज आ रहा हूँ कि आपकी समाजवादी पार्टी का जो गठबंधन है उसके अंदर एक गाना बज रहा था।
मतलब आप रथ पे कौन बैठेगा ये
जी
मेरी बात तो सुनिए, आप सुनते
बता देते हैं, हाथ कब हिलाएगा ये
सत्यजीत
नहीं
बता
जी जवाब लेते हैं,
ना।
देते हैं, स्क्रिप्ट पूरी बता देते हैं, उसके बाद बता देते हैं कौन प्रधानमंत्री
सत्यजीत जवाब लेते हैं, सत्यजीत जी पूरी बात ले
अतवारा जी, सवालों का जवाब तो है नहीं आपके पास।
बनेगा कौन प्रधानमंत्री नहीं बनेगा। तो क्या भविष्यवक्ता भी हैं क्या?
सत्यजीत जी अभी जवाब लेते हैं, पूरा जवाब ले ले फिर आपसे जवाब लेते हैं।
अतवारा जी, सवालों का जवाब तो है नहीं आपके पास, कम से कम सुन तो लीजिए।
जी बताइए बताइए।
मैं भविष्यवक्ता नहीं हूं, लेकिन आप ही की पार्टी का गठबंधन हुआ, समाजवादी पार्टी का गाना चलता था 10 मार्च को अखिलेश आएंगे, तो वो जो सिंगर ने गाना गाया था वो क्या भविष्यवक्ता था? उसे पता था अखिलेश यादव मुख्यमंत्री बनेंगे, है? और उस गाने को सब चला रहे थे, सब चला रहे थे उस गाने को।
संभावनाएं तराशी जाती हैं।
वो तो खैर
तो भविष्यवक्ता कोई भी नहीं है, लेकिन ये आप भी जानते हैं, परिपक्व राजनेता है, आपको भी अच्छी तरह से पता है कि उत्तर प्रदेश की राजनीति अखिलेश यादव जी को करनी है, उनको दिल्ली की राजनीति नहीं करनी, क्योंकि उनको 2022 के अंदर ही जनता ने नकार दिया, मुख्यमंत्री पद नहीं दिया उनको, तो दिल्ली के अंदर कहां से नकार वो एक्सेप्ट करेंगे?
जी चलिए जवाब लेते हैं, जवाब लेते जवाब लेते सत्यजीत जी आपकी बारी बताइए, क्या कहना चाहेंगे सत्यजीत जी?
देखिए 2012 में हमारी सरकार थी और 2022 से 10 साल का गैप हुआ है।
जी
ये भाई साहब कह रहे हैं कि जनता ने उन्होंने नकार दिया है, अब इनकी स्वीकार्यता खत्म हो गई है।
जी।
मैं फिर से एक बात को रिपीट करना चाहूंगा कि अभी मुझे 10 साल हुआ, लेकिन ये 14 साल तक सरकार में नहीं थे, 14 साल तक इन्होंने वनवास काटा था।
जी जी जी।
तो क्या अभी 14 साल और 10 साल में हम कंपेरिजन करेंगे तो इनकी समझ में नहीं आ रहा है।
जी
जब ये 14 साल तक वनवास काट रहे थे तब इन्होंने अपने लिए तो नहीं कहा कि हम सरकार में नहीं आएंगे।
जी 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 जी
वो दिन भी याद कीजिए गौरव जी, जब ये चुनाव लड़ते थे इनके पार्टी के कोई भी विधानसभा में कोई भी प्रत्याशी 3,000, 4,000, 5,000 से अधिक वोट नहीं पाते थे।
जी
और 3, 4, 5 हजार वोट पाने वाली पार्टी अगर आज सरकार में है तो 14 साल तक ये 3, 4, 5 हजार क्यों पाते थे?
जी जी।
अभी तो हमारा 10 साल हुआ है, तो इनसे तो अभी मैं 4 साल पीछे ही हूँ। तो पहले अपना अंतराल अवलोकन पहले अपना करें, आकलन पहले अपना करें, तो उसके बाद दूसरों पर टिप्पणी करें।
तो ये मुझ पर इशारा है या किसी जैन जी पर इशारा है?
दूसरों पर टिप्पणी बाद में की जाती है, पहले अपने को भी देखा जाता है।
गौरव जी पूछिए जरा।
देखिए हम कहेंगे, एक मिनट मेरी बात सुन लें, मैं कहूंगा कि दूसरों पर अगर तबसरा कीजिए, पहले आईना रख लिया कीजिए।
ये जो बात है। जी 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 चलिए, जो <laughs> सत्यजीत जी मेरा कहना यह है जी, सत्यजीत जी ये जो इशारा किया है, कटाक्ष किया है, ये जनता संघर्ष मोर्चा के सुभाष चंद्र यादव पे किया है कि केसी जैन साहब प्रवक्ता बीजेपी पे किया है?
14 साल तक आप कहाँ थे और 10 साल तक मैं गायब हुआ, तो 14 साल और 10-10 साल में अंतर नहीं जान पा रही क्या?
10 साल वाला, 4 साल वाला।
नहीं, ये केसी जैन साहब ने कहा है।
अच्छा, केसी जैन साहब ने कहा है। खैर अभी हमारे साथ आम आदमी जी, आम आदमी
अभी केसी जैन साहब ने कहा है। देखिए सुभाष जी की कुछ बातों से मैं सहमत हूं तो कुछ बातों से मैं असहमत हूं।
जी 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 बिल्कुल
तो सुभाष जी पे मैं टिप्पणी नहीं कर रहा हूं, मैं केसी जैन साहब की टिप्पणी कर रहा हूं कि 14 साल 10 साल का अंतर दोनों का कंपेरिजन कर ले हैं, तब फिर जो है ये हमारे पे टिप्पणी करे तो ज्यादा बेहतर रहेगा।
जी जी चलिए ठीक है, अभी उनसे जवाब भी ले लेंगे जी। चलिए चलिए हम जवाब ले लेंगे अभी से। अभी हमारे साथ हमारे प्रवक्ता भी जुड़े हुए हैं अनुराग जी। पूरा आपने बातें सुनी, तमाम आपको बताया उन्होंने, केसी साहब ने आपका जवाब भी दिया था कि अगर आपको लगता था कि भारतीय जनता पार्टी सरकार में आ रही तो आप भी पीछे से सपोर्ट कर देते, आपको लग रहा था, आपको जनता ने बताया भी कि इस बार हम बदलाव करने नहीं जा रहे हैं और बदलाव जब 27 में करेंगे तब आपको हम नोटिस करेंगे या देखा जाएगा। तो केसी साहब का आपने जवाब लिया, क्या मानते हो इस जवाब को लेकर?
अनुराग जी, आपको मेरी आवाज आ रही है? अनुराग जी, अभी किसी ने साहब ने आपकी बात का जवाब दिया था कि पर्दे के पीछे आप भी सपोर्ट कर देते, आप मान रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी सरकार आ रही है। जैसा कि आपने कहा है AIMIM और बहुजन समाज पार्टी ने भाजपा सरकार को सपोर्ट किया है।
जी देखिए, पहली बात तो ये जानिए कि आम आदमी पार्टी हिंदुस्तान की एक ऐसी मात्र पार्टी है जिसने सबसे तेजी से ग्रोथ करी है।
जी जी बिल्कुल।
आज हम हिंदुस्तान के चौथे नंबर के ऐसी पार्टी हैं जिनकी दो राज्यों में हमारी सरकार हो गई है।
बिल्कुल।
हम बहुत तेजी से पूरे हिंदुस्तान में हमारी क्रेडिट बढ़ रही है।
जी।
अब उत्तर प्रदेश एक बड़ा राज्य था जहां सीमित संसाधनों में हमको लड़ना था और उन सीमित संसाधनों में हमने एक विपक्ष की आवाज बन करके पूरी मजबूती से लोगों के बीच में, जनता के बीच में जनहित के मुद्दों को ले गए।
जी। जी। जी।
उस पे हमने संघर्ष किया। हम अपने संघर्ष से संतुष्ट हैं और हमें पूरा भरोसा है कि उत्तर प्रदेश की राजनीति में आगे आने वाले समय में आप देखेंगे उत्तर प्रदेश की राजनीति में क्यों, पूरे हिंदुस्तान की राजनीति में आम आदमी पार्टी, अगर आज भारतीय जनता पार्टी को सबसे ज्यादा डर किसी से लगता है तो वो आम आदमी पार्टी से लगता है, क्योंकि आम आदमी पार्टी हिंदुस्तान के राज्य के किसी कोने में चले जाए, भले हमारा अभी उस स्तर का संगठन न बन पाया हो, जनाधार न हो पाया हो, लेकिन लोगों में अंदर भावना में केजरीवाल जी को लोग एक्सेप्ट कर रहे हैं, एक ईमानदार नेता के रूप में उनकी छवि है और वो पूरी तरीके से दिल्ली में जिस तरीके से काम कर रहे हैं उसकी महक, उसकी सुगंध पूरे हिंदुस्तान के कोने कोने एक एक राज्य में जा रही है।
जी जी। अच्छा। अच्छा। जी। जी। हम्म। जी। जी। अनुराग जी अभी आप बोल रहे थे।
बशर्ते कि लोग ये महसूस करना चाहते हैं, लोग ये महसूस करना चाहते हैं कि क्या आप विकल्प के रूप में तैयार हैं?
जी अनुराग जी अभी आप कह रहे थे। जी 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 बिल्कुल बिल्कुल।
तो जी हाँ, इस बार जिस मजबूती के साथ हम उत्तर प्रदेश में एक विपक्ष की भूमिका में रहे और फिर उसके बाद जिस मजबूती से हम चुनाव लड़े, उससे ये हम पूरी तरह से संतुष्ट हैं।
जी। जी
हम पूरी तरह संतुष्ट हैं कि हम अपनी विचार को, केजरीवाल जी के मॉडल को गांव-गांव, घर-घर पहुंचाने में कामयाब रहे, जिसका परिणाम आपको आगे आने वाले चुनाव में देखने को मिलेगा।
जी। आप क्या जी अनुराग जी, आप बोल रहे थे कि 21 मुकदमे संजय सिंह के पास हुए थे, जो कि आपके राज्यसभा सांसद है, उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव प्रभारी भी रहे हैं, और आपने लगातार जमीन पर संघर्ष भी किया, आंदोलन भी किया, जेल भी गए, तमाम ऐसे कई मामले रहे और लगातार जनता के लिए उतरे हैं। फिर चुनाव भाजपा गठबंधन और सपा गठबंधन भी क्यों चला गया? कहीं ना कहीं क्या खामी रह गई कि आम आदमी पार्टी जो लगातार प्रदर्शन कर रही थी, लगातार आंदोलन कर रही थी, लगातार जो आपको बताया कि आपके राज्यसभा सांसद संजय सिंह लगातार मुद्दों को उठा रहे थे, मुद्दों को लेकर लगातार वो जा रहे थे, बता रहे थे, पीसी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, और जिसके चलते उन पर मुकदमे भी दर्ज हो रहे थे, पर कहां पर कमी रह गई जो जनता आपको नोटिस नहीं कर पाई और पूरा चुनाव भाजपा गठबंधन वर्सेस सपा गठबंधन में तब्दील हो गया? क्या कमी रह गई?
नहीं देखिए, जनता ने हमें नोटिस भी किया, जनता ने हमें पसंद भी किया, और हम जहां भी जाते थे जनता ने हमको खूब प्यार भी दिया, लेकिन जनता को ये हम भरोसा देने में कामयाब नहीं हो पाए, इसलिए कि हम सीमित संसाधनों में गांव-गांव तक अपने संगठन को, ये हमारा पहला चुनाव था और हम अपने संगठन को उस विस्तार और उस 403 विधानसभाओं तक लोगों को पहुंचाना, हालांकि हम कैंडिडेट देने में सफल रहे, सबसे योग्य और अच्छे कैंडिडेट दिए, लोगों ने बहुत सराहा भी, लेकिन चूंकि हम अभी लोगों को ये लगा कि ये सरकार बनाने की स्थिति में नहीं आ रहे हैं, ये विकल्प के रूप में नहीं आ रहे हैं, इसलिए लोगों को ये लगा।
जी। जी।
हालांकि सबको ये मालूम था, जैसे अभी आप ये चर्चा चल रही है कि मैं भी ये मानता हूं कि अखिलेश जी को पलायन नहीं करना चाहिए था, उनको नेता प्रतिपक्ष के रूप में अपनी भूमिका देनी चाहिए थी, क्योंकि
लीजिए, एक बात और आ गई सत्यजीत जी आपके लिए।
जनता ने उनको विपक्ष में रहने का मैंडेट दिया है, लेकिन उनको पलायन नहीं करना चाहिए था, लेकिन वो किए।
जी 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 जी। चलिए पहले अनुराग जी, पहले तो हम आपका जवाब ले लेते हैं।
तो इस
अभी आपने कहा है कि जी अनुराग जी, अभी आपने कहा है कि बीजेपी को आम आदमी पार्टी लड़ना चाहिए।
2022 चुनाव में 2022 चुनाव में बहुजन समाज पार्टी पीछे गई है।
जी कि जैन साहब, अभी अनुराग जी कहे हैं कि बीजेपी को आम आदमी पार्टी से डर लगना चाहिए, क्या मानते हैं भाई?
समझ नहीं पाया। देखिए, ये जो बड़बोलापन है इनको मुबारक हो।
जी।
और अगर आम आदमी पार्टी को लगता है उन्होंने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया है, जनता ने सराहा है, जनता ने प्यार दिया है, तो मैं इनके लिए ईश्वर से प्रार्थना करूंगा कि इसी तरीके से इनको जनता प्यार करती रहे और इनको आशीर्वाद देती रहे और जीरो पे आते रहे।
जी। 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 जी।
इनको बधाई हो, इनको जीरो पे आने के लिए मुबारकबाद हो, जैसे खुश है प्रसन्न है।
पंजाब में चमत्कार किया है जैन साहब, पंजाब में चमत्कार किया है, पंजाब में सारे दलों का सुपड़ा साफ कर दिया है।
नहीं, ठीक है। देखिए, हम लोग यहाँ की चर्चा कर रहे हैं उत्तर प्रदेश की, पंजाब में किया है, दिल्ली में किया है और बाकी 4 प्रदेशों में जीरो पे आ गए हैं, तो उससे मतलब नहीं है।
जी। जी। जी।
मतलब यह है कि उत्तर प्रदेश में जो चर्चा कर रहे हैं।
तो आप डरे, बीजेपी वाले डरेंगे नहीं डरेंगे?
और दूसरी बात सुन लीजिए दूसरी बात गौरव जी, अभी बात हो रही थी कि नेता प्रतिपक्ष की बात हो रही थी, तो देखिए जहां तक शिवपाल यादव जी, श्री शिवपाल यादव जी अपने आप में वो भी, उनकी भी राष्ट्रीय पार्टी हो गई, वो कह रहे हैं मैं राष्ट्रीय अध्यक्ष हूं अपनी पार्टी का, प्रसपा का।
जी। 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 जी।
तो ऐसे में जब वो कह रहे हैं राष्ट्रीय अध्यक्ष के बाद बहुत सारा काम होता है, उनकी पार्टी को आपने एक सीट दी, उनको अपनी पार्टी को बढ़ाने के लिए कोई उनके पास में जिम्मेदारी नहीं, उनके पास कोई काम नहीं बचा, वो अपनी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष है।
जी। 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 जी।
खैर वो आपका सवाल है।
जी।
दूसरी बात यह है कि आपने जिस पार्टी के साथ गठबंधन किया, जिनकी कुछ 10-15 सीटें जो भी आई राष्ट्रीय लोकदल की, तो आपने उनको बिल्कुल किराया लगा दिया।
जी। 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 जी।
एक सीट वाले एक सीट वाली पार्टी प्रसपा को आपने नेता प्रतिपक्ष बना दिया, आपके पास और कुछ बनाने के लिए है नहीं, और ऐसे में क्या आरएलडी आपसे नाराज नहीं होगी जिसके साथ आपने गठबंधन करके चुनाव लड़ा, जिनको आपने इतनी सारी सीटें दी? ठीक है। और एक बात ये कि अभी बात हो रही थी कि मुफ्त की राजनीति को लेकर के, मुद्दों की राजनीति को लेकर के किसको खारिज किया, किसको जनता ने स्वीकार किया। अब देखिए सारी चीजें सामने आ चुकी है। और अभी हमारे प्रसपा के साथी जो सत्यजीत जी जो बात कह रहे थे कि हम लोग समाजवादी हैं, अरे आप समाजवादी हैं एक विचारधारा के, तो फिर ये सिर्फ फॉरवर्ड मंच पे क्यों दिखाई दिया था 2017 में, 2017 के इलेक्शन में क्यों शिवपाल जी को अलग पार्टी बनानी पड़ी? आप इतने ही एक दूसरे के हितैषी हैं, एक ही विचारधारा के हैं, आप कह रहे हैं, आज आप अपना गुणगान कर रहे हैं, तो अलग पार्टी बनाने की आवश्यकता क्यों आन पड़ी? आप कह रहे हैं हम एक सीट दिए वो संतुष्ट है, हमें जरूरत नहीं थी और सीटों की, हम तो एक ही विचारधारा के हैं, हमको समाजवाद को आगे बढ़ाना है। अरे समाजवाद को आगे बढ़ाना था कि परिवारवाद को आगे बढ़ाना था, ये तो जनता ने स्पष्ट कर दिया और जनता ने आपको सिरे से खारिज कर दिया। और आज आप कह रहे हैं हम समाजवादी हैं, हम एक साथ लड़ रहे हैं और हमें जरूरत नहीं थी दूसरी सीट की, तो फिर इतनी बड़ी पार्टी बना के क्यों खड़ी की? फिर साइकिल के सिंबल की लड़ाई क्यों हुई? चुनाव आयोग के पास एप्लीकेशन क्यों सब की गई? हम लोगों ने सारा मंजर देखा है। ऐसा है, ये बातें सारी बातें जनता जान चुकी है। अब आप जनता को इस तरीके की चीजों से नहीं बरगला सकते हैं।
चलिए जवाब, समय कम है, समय कम है।
देखिए जो लोग आतंकवादियों के मुकदमे वापस ले रहे थे, जो लोग अपराधियों के साथ लगातार खड़े थे, जो लोग केवल और केवल इस
जैन साहब समय बड़ा कम है, जवाब लेते साथी सत्यजीत जी से।
जनता ने मुफ्त की राजनीति को खारिज कर दिया।
जैन साहब जवाब लेते हैं।
देखिए नहीं गौरव जी, देखिए बहुत देर से सुना तीनों लोगों को जवाब दे रहा है।
जैन साहब जवाब ले लीजिए, जी, जैन साहब जवाब दे लीजिए,
एक मिनट लूंगा बस मैं।
जी बताइए, जी बताइए,
एक मिनट मैं लूंगा बस। एक मिनट और लूंगा बस गौरव जी, ज्यादा नहीं लूंगा समय फिर आप जाइएगा सत्यजीत के पास।
जी, जी जी।
तो देखिए इन्होंने जो सवाल खड़े किए उसका जवाब देना जरूरी है इसलिए और ये कह देना कि जनता ने हमको स्वीकार किया है, चाहे आम आदमी पार्टी हो, चाहे प्रसपा हो, चाहे समाजवादी पार्टी हो, जब इस तरीके से जनता ने बिल्कुल खारिज किया है और फुल मैंडेट के लिए हमें 202 203 सीटें चाहिए, ऐसी स्थिति में अगर भारतीय जनता पार्टी को 275 सीटें मिल रही हैं तो उसको खारिज करके आप कह रहे नहीं हम जीत रहे, भाई आपको ये जीत मुबारक हो।
जी। चलिए जवाब लेते हैं,
लेकिन आपको जनता ने क्यों खारिज किया इस पे तो आप जा ही नहीं रहे।
जवाब लेते, सत्यजीत जी जवाब दीजिए, कम समय बचा है।
जनता ने खारिज किया
गौरव जी,
आतंकवादियों के पास खड़े होने के कारण आपको जनता ने खारिज किया, गुंडों को समर्थन करने के कारण आपको जनता ने खारिज किया,
जैन साहब जवाब लीजिए, जैन साहब जवाब ले लीजिए
कि अपराधियों पे बुलडोजर चल रहा है, आपने कहा ब्राह्मण विरोध कर रहा है, आपने जातियों में बांटा।
ये बोलने नहीं
जैन साहब जवाब ले लीजिए, जैन साहब आपका समय हो गया।
किया, सब कुछ किया, जिन्ना का जिन्न ले आए, जनता ने आपको खारिज कर दिया।
जैन साहब जैन साहब सवाल सुन लीजिए, बोलिए।
था, लेकिन अभी बोलने नहीं देंगे। देखिए, इनको मैं इनकी जानकारी में अपडेट कर दूं कि प्रसपा की सीट नहीं है वो।
जी हाँ।
प्रसपा किसी भी अपने सिंबल पे चुनाव नहीं लड़ी है।
जी।
अगर हम जसवंत नगर से चुनाव लड़े हैं और 90,000 से अधिक वोटों से जीते हैं तो साइकिल चुनाव चिन्ह के सिंबल
हाँ
नहीं, जयंत चौधरी जी इससे नाराज होंगे नहीं
पर हम चुनाव लड़े हैं।
जी
पहली बात तो ये हो जाए।
होंगे?
जी।
सुन लीजिए, सुन लीजिए,
जयंत चौधरी जी को
जैन साहब
सुन लीजिए,
क्या मिलेगा?
सुन लीजिए, समय कम बचा है, समय कम बचा है।
सुन लीजिए। और दूसरी चीज देखिए, पीएसपीएल प्रगतिशील
नहीं, ये सवाल जोड़ लीजिए मेरा आप।
जी
समाजवादी पार्टी के इस समय आदरणीय शिवपाल सिंह यादव जी अध्यक्ष नहीं हैं।
जी जी जी
अगर होते तो साइकिल के सिंबल से चुनाव ना लड़ पाते। आपकी जानकारी के लिए मैं अपडेट कर दूं।
जी
दूसरी बात कि आप जो कह रहे थे कि पार्टी अलग क्यों बनाई 2017 में,
अध्यक्ष कौन है इस समय? अध्यक्ष कौन है?
जी
क्या आपको नहीं लगता कि आपके पार्टी के सबसे कदावर नेता आदरणीय कल्याण सिंह जी वो पार्टी से हट करके अलग पार्टी नहीं बनाए, फिर पार्टी में नहीं आए?
जी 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 जी
उमा भारती पार्टी नहीं बनाई, फिर पार्टी में नहीं आई।
जी जी
देखिए, जब वैचारिक मतभेद होता है तो कुछ दिनों के लिए एक दूसरे से लोग दूर होते हैं, लेकिन वैचारिक मतभेद होता है।
जी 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 जी
लेकिन जब समझ में आता है कि विचारों का मतभेद केवल मतभेद था, सत्यता कुछ और थी,
जी जी।
तो पार्टी का विलय हो गया क्या?
तो सब एक दूसरे से जुड़ जाते हैं। हम समाजवादी
चलिए चलिए चलिए
प्रसपा समाप्त हो गई?
विचारधारा के हैं।
चलिए।
आपके यहाँ भी बिगड़ाव
प्रसपा समाप्त हो गई,
जी
अलगाव हुआ है,
पार्टी का विलय हो
जी।
आपके यहाँ
गया क्या?
समय पूरा हुआ, समय पूरा हुआ।
भी लोगों ने पार्टियां बनाई हैं, ठीक है। तो
जी।
<laughs>
इससे आप सहमत हो या ना हो, अगर समय हो तो और बोलूं गौरव जी।
वो बोले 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 कम समय में।
हाँ देखिए, दूसरी तीसरी बात मैं कहूंगा कि हम भी बड़ी पार्टी हैं, 2 करोड़ 95 लाख वोट पाए हैं हम, ध्यान रखिएगा।
जी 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 जी
और 32% वोट पा करके हम आए हैं।
जी
10% वोटों का, 10.23% वोटों का बढ़ावा हुआ है हमारे पास।
जी जी।
और आप सिर्फ 1.63%, मतलब 163%,
वोट इनको मिला है सपा को मिला है?
वो एक से एक साथ ही बोल रहे हैं।
1.63 इतने वोटों की वृद्धि आप कर पाए हैं, इसके अलावा नहीं कर पाए।
जी जी जी
दूसरी बात मैं बता दूं, देखिए थोड़ा अपडेट कर दूं मैं आपको कि जब से समाजवादी पार्टी का गठन हुआ है 1992 से, पहला चुनाव 1993 में हम लड़े थे और हम सरकार बनाए थे।
जी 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 जी। समय जी जी।
जब हम सरकार बनाए थे तब हमें 17% ही वोट मिला था, लेकिन आज हम 32% वोट पे पहुंचे, दोनों पे पहुंच गए हैं।
चलिए,
ये हमारी उपलब्धि है।
लाभ में है, लाभ में है, लाभ में है।
सरकार बनाने में असफल है, लेकिन उपलब्धि हमारी है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
जी जी जी। चलिए ठीक है। तो आज की चर्चा में हमने देखा जिस तरह से लगातार एक ही मुद्दा रहा कि हार के कारण क्या रहे, और सत्यजीत सिंह जो कि प्रसपा के प्रवक्ता रहे, उन्होंने कहा कि दो दो दिन में चर्चा नहीं होगी और समीक्षा नहीं हो पाई, समय लगेगा और तब तमाम कारण है उस पर देखा जाएगा कि क्या कारण रहे हैं कि हम सरकार नहीं बना पाए और जनता ने हमको विपक्ष की भूमिका दी है। तो वही जो एक बड़ा सवाल रहा कि अखिलेश यादव ने नेता प्रतिपक्ष शिवपाल सिंह यादव क्यों बनाया, क्योंकि जितने भी लोग अन्य डिबेट में बैठे हुए थे, चाहे केसी जैन भाजपा से रहे हों, चाहे अनुराग मिश्रा आपसे रहे हों, चाहे सुभाष चंद्र यादव रहे हों, जनता संघर्ष मोर्चा से, सभी ने एक ही सवाल कहा कि अखिलेश यादव को अगर उत्तर प्रदेश की राजनीति करनी तो निश्चित रूप से उनको नेता प्रतिपक्ष खुद बनना चाहिए था, ना कि शिवपाल सिंह यादव को बनाना चाहिए था। और यहाँ पर कहीं ना कहीं गलती हुई है और यहाँ पर उनको फैसला बिल्कुल रूप से समीक्षा करनी चाहिए। तो वही सत्यजीत सिंह जो कि प्रसपा के प्रवक्ता, जिन्होंने कहा था कि अखिलेश यादव को बड़ी राजनीति करनी है और बड़े नेता होने के कारण उन्होंने ये पद शिवपाल सिंह यादव को दिया है। जनता का फैसला हमको स्वीकार है, जनता ने जो फैसला दिया है, हम विपक्ष की भूमिका के साथ आए हैं। 32% हमको वोट मिला है, कहीं ना कहीं कुछ कमियां रहेंगी जिससे हमको 10% वोट का नुकसान हुआ, जिसके हम सत्ता में नहीं आ पाए। पर कोई कुल मिला के देखा गया कि चुनाव जो था पूरी तरह से भाजपा गठबंधन और सपा गठबंधन के बीच था और इनके बीच लड़ा गया और अन्य पार्टियां केवल और केवल हाशिए पर रही, ऐसा कि इस चुनाव में देखा गया है। तो आज की चर्चा में इतना ही, अगली बार फिर किसी नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।